Hello friends, welcome to Decode Exam Defence. मैं मिर्जा एहतिशाम बेग, आपका मैथ्स एजुकेटर। आज आपके साथ जो टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं उसका नाम है GEOMETRY. देखिए ये रहा पहला सवाल आपका लाइन एंड एंगल से। अब यहाँ पे जरा गौर से देखिए, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, जरा ध्यान से देखिए, हम यहीं पे सॉल्व कर लेंगे। भाई देखो ये दिया हुआ है कि गिवन ए बी और डी ई पैरेलल है। कौन? ए बी और डी ई पैरेलल है, ठीक है। तो हम एक क्या करते हैं, इसको एक्सपेंड कर देते हैं। ट्रांसवर्स लाइन आप सभी को पता होगी, ये बात ध्यान में रखिए, ठीक है। ट्रांसवर्स लाइन क्या होती है मैं अब दिखा भी दे रहा हूं। ट्रांसवर्स लाइन दो पैरेलल लाइन को एक सिंगल लाइन कट करती है, ठीक है, तो वो ट्रांसवर्स लाइन कहलाती है। भाई ये दो पैरेलल लाइन है, अब इससे भी चार एंगल बनेंगे और इससे भी चार एंगल बनेंगे, कुल आठ एंगल बनते हैं। उन आठ एंगल्स का आपस में रिलेशन होता है। कैसे? ये स्ट्रेट लाइन है, जाहिर सी बात है ये वन एटी होगी, तो सिमिलरली ये भी वन एटी। तो इसी तरीके से आपके चारों एंगल्स रिलेट करेंगे ऑल्टरनेट में, करस्पॉन्डेंस में, ये सारी चीजें ध्यान में रखिए, आपने पढ़ा भी होगा। अब यहाँ पे एंगल ए बी सी आपका एक सौ पंद्रह दिया हुआ है, सी डी ई आपका एक सौ चालीस दिया हुआ है। तो आपसे पूछ रहा है बी सी डी, यानी ये एंगल पूछ रहा है आपका, ठीक है भाई। चलो हम क्या करते हैं, हम भी उसे निकालते हैं, यानी ये एंगल आपका पूछ रहा है। कैसे करोगे भाई, यहाँ पे समझो एक बात बताओ, ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है, हमने इसी को एक्सपेंड कर दिया है, कर दिया है कि नहीं कर दिया है? अब आप खुद सोचिए, ये लाइन, अब यहां पे जरा गौर से देखिए, मैं आपको यहां पे बना देता हूं दो अलग अलग पार्ट में। भाई इसको देखो, ये डी ई है, ठीक है, और यहां पर से आपने एक एंगल डाला, हमने इसको बढ़ा दिया था, ये कितना है एक सौ चालीस। अब आपको पता है ये ऑल्टरनेट एंगल होता है भाई, ये और ये एंगल बराबर होता है, ठीक है भाई। देख लीजिए, ये ये एंगल और ये एंगल बराबर होता है क्योंकि पैरेलल होता है, ठीक। अब आपको पता है कि ये अल्फा है तो ये बीटा होगा, और अल्फा बीटा मिलके क्या होता है एक सौ अस्सी, क्योंकि स्ट्रेट लाइन है। तो जब ये अल्फा है तो ये भी तो अल्फा था करस्पॉन्डिंग ऑल्टरनेट एंगल, तो आपका ये अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा, ये दोनों मिलके एक सौ अस्सी बनाएगा। तो इसका मतलब है ये एंगल आपका क्या बनना चाहिए, ये एंगल आपका चालीस बनना चाहिए, बनना चाहिए कि नहीं? अगर ये चालीस है तो ये भी एंगल क्या होगा चालीस, क्योंकि वर्टिकली ऑपोजिट है। देखिए डायरेक्ट हो रहा है सब, ये बात ध्यान में रखिएगा। वर्टिकली ऑपोजिट एंगल यानी क्या होता है, दो लाइन अगर इंटरसेक्ट कर रही है तो उसके आमने सामने के एंगल्स क्या होते हैं, बराबर। इतनी थ्योरम से आप सब निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगी। और ये कितना होगा भाई, ये स्ट्रेट लाइन है तो वन एटी, अगर हम देखें तो यहां पर इसको हम बोल सकते हैं सिक्सटी फाइव। अगर ये सिक्सटी फाइव फोर्टी तो एक सौ पांच तो ऐसे ही हो गया। ये बचा हुआ कितना हुआ, ये बचा हुआ हुआ आपका कितना Seventy five. आप चाहें ऐसे भी कर सकते थे, अगर आपने ये एंगल निकाल लिया फोर्टी तो आप एक ट्राइंगल का एक्सटीरियर एंगल भी लगा सकते थे। क्या होता है, exterior angle is equal to sum of two opposite interior angle. अगर एक चालीस है उसमें तो दूसरा पचहत्तर होगा, क्यों? तभी ये दोनों सब मिलके एक सौ पंद्रह बनेगा। तो आपका जो ये सवाल था देखिए दो हज़ार आठ में पूछा गया था। मैंने इतने तरीके हैं मेरे पास मैं बताने के कि कभी कभी मैं कंफ्यूज होने लगता हूं कि किस तरीके को इस्तेमाल करूं, बट शॉर्टेस्ट रूट इस्तेमाल करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए सबसे बेस्ट था इसमें कि एक्सटर्नल एंगल थ्योरम लगा सके आप, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार मैं फिर से हौच पौच हो गया है, बता देता हूं हमने क्या किया। इसे स्ट्रेट लाइन खींची और आपको पता है ये दोनों एंगल एक सौ अस्सी के बराबर, तो ये चालीस, अगर ये चालीस तो वर्टिकली ऑपोजिट भी चालीस, अब ये चालीस तो भाई एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, sum of two opposite interior angle, इसी के बराबर होगा ये एक सौ चालीस, तो ये वाला कितने के बराबर, seventy five. That's your correct answer, simple way. Okay ठीक, चलिए अब इस सवाल को देखिए जरा गौर से। कह रहा है एडी बीई के पैरेलल है। सबसे अच्छी बात पता है क्या है, ये पैरेलल है, तो अगर ये परपेंडिकुलर डाला गया तो ये भी क्या होगा, नब्बे डिग्री होगा, ठीक। चलो अब यहां से जरा गौर से देखो, एक ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल बन रहा है कितना, पचासी, इंटीरियर एक तीस है तो दूसरा कितना होगा, पचपन। किसकी ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, D B E, D B C triangle की बात कर रहे हैं, सॉरी डीबीसी ट्रायंगल में। तो अब यहां पे देखिए ये पचासी है, ये तीस है, तो ये कितना हो गया, पचपन। अगर ये पचपन हुआ है तो ये आपका पैंतीस होगा। That's your correct answer. एक लाइन का सवाल है, मुंह जबानी कर सकते हो, समझ में आ रहा है। तो ये सारी थ्योरम आपके दिमाग में चलनी चाहिए। क्या क्या है भाई, एक बार हल्के फुल्के बता भी दे रहा हूं भाई। सिंपल देखिए, अगर एक ट्राइंगल का भाई कहीं ना कहीं आपका ट्राइंगल लगी जाना लाइन एंड एंगल में भी, दो साइड्स इक्वल है तो उनके सामने के एंगल्स भी इक्वल होंगे, तीनों इक्वल है तो तीनों एंगल, सिंपल इक्विलेटरल हो जाएगा। अब यहां पे कह रहा है कि अगर आपने इसको एक्सटेंड कर दिया तो ये मान के चलो कि ये गामा है, ठीक है, और ये बीटा है, तो भाई गामा बराबर होगा इस दोनों ऑपोजिट एंगल की सम के बराबर। ये बात ध्यान में रखना है आपको। ये दो थ्योरम इतनी काम आएगी आपके कि कभी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। इस सवाल को देखिए, ये सवाल कह रहा है L M is a straight line. चलो यहां पे अब हमें डायग्राम बनाना है, डायग्राम बनाने में बहुत ज्यादा मजा आता है। L M is a straight line, O is a point on L M. चलो यहां पे कोई ओ पॉइंट है, कह रहा है लाइन ओ एन। अब हमको ओ एन नहीं पता किस तरीके की है भाई, ये स्ट्रेट लाइन ही है, समझ लीजिएगा, नाक जैसा बन गया है, परेशान मत होना। O N is a drawn not coinciding O L and O M, जाहिर सी बात है ओ एल और ओ एम को कोइंसाइड नहीं कर रही है। Angle M O N N O N is one third of L O N, यानी इसका मतलब है अगर ये x है तो ये थ्री एक्स होगा, तो कुल मिला के क्या हो गया फोर एक्स, फोर एक्स बराबर वन एट्टी, स्ट्रेट लाइन तो x बराबर पैंतालीस। लैंग्वेज का भी फेर होता है, समझ लीजिए, ए ऑप्शन करेक्ट है।
ऑलराइट, मजा आ रहा है। चलिए, इस तरीके के सवाल आए हैं, ये बात ध्यान में रखिए। जो आए हैं पूछे हुए मैं उन्हीं को करा रहा हूं और कुछ अपनी तरफ से भी सवाल है इंप्रोवाइज किए हैं। जो मेरे सवाल फंसे थे मैंने उसको भी रख दिया इसके अंदर। इस सवाल को देखिए, इस सवाल की तरफ चलिए तो कह रहा है इन the given figure. अब यहां पे जरा गौर से देखो, in the given figure A B is parallel to C D, यानी ए बी पैरेलल है सी डी के, ठीक है। चलो अब यहां पे दिया हुआ है ए बी सी पैंसठ है, ठीक, ए बी सी पैंसठ डिग्री, और आपका C D E, C D E कहां गया भाई, सी डी ई आपका कितना है पंद्रह डिग्री, और आपका कौन मिला अब ए बी ए ई के बराबर है, ए बी ए ई के बराबर, तो ये भी क्या हो जाएगा पैंसठ, और ये पैंसठ पैंसठ एक सौ तीस, तीसरा एंगल क्या हो जाएगा पचास। अब क्या करोगे भाई, अब दिमाग में क्या आ रहा है आपके, चलिए देखते हैं। अच्छा, सिंस you know कि अगर हम इसको बढ़ा दें और इसको बढ़ा दें, ठीक है, तो ये आपकी ट्रांसवर्स लाइन हो गई, हो गई कि नहीं हो गई, जरा गौर से देखिए भाई, ये क्योंकि ये पैरेलल है, ठीक है, ये पैरेलल है, अगर हम इसको बढ़ा दें, वो ध्यान से देखते जाना, तो ट्रांसवर्स लाइन में आपका क्या है, कौन सा एंगल बन रहा है, जरा गौर से देखिए, ये एंगल और ये आपने बढ़ा दिया। अब आपको पता है ये कट करता हुआ जा रहा है, ये कट करता हुआ जा रहा है, और ये कितना एंगल बना रहा है, पैंसठ डिग्री बना रहा है, तो ये एंगल भी क्या होगा, पैंसठ डिग्री होगा। कौन सा, एक्सटर्नल वाला। तो अगर आप देखें तो ये एंगल आपका पैंसठ होगा, क्योंकि ये ऑल्टरनेट एंगल हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये एंगल आपका पैंसठ होगा। अगर ये एंगल पैंसठ है तो ये एंगल भी क्या होगा, पैंसठ होगा, होगा कि नहीं होगा। अगर ये एंगल पैंसठ है तो पैंसठ और पंद्रह कितना होता है भाई, पैंसठ और पंद्रह कितना होता है, जरा गौर से सोचिए, पैंसठ और पंद्रह आपका होता है। ये ध्यान है कि ये क्यों हो गया, angle C vertically opposite angle, भाई एक दो, दो लाइन एक दूसरे को कट कर रही है वर्टिकली ऑपोजिट, तो भाई आमने सामने के एंगल्स क्या होंगे, बराबर होते हैं। ये बेसिक थ्योरम है, ध्यान में रखिए। अब ये पैंसठ और पंद्रह, तो एक्सटीरियर एंगल कितना हो गया, जरा गौर से सोचिए, ये पांच सत्तर अस्सी, अब ये अस्सी है तो ये पूरा आपका क्या होगा सौ, और ये पैंसठ है तो अगर सौ में से पैंसठ घटाओ तो ये जो एंगल आएगा वो पैंतीस डिग्री आएगा। बी ऑप्शन करेक्ट है आपका। मजा आया? एक बार और देख लीजिए, एक बार क्लियर कर देता हूं, मैं यहां पे समझा दे रहा हूं। देखो सिंपल है, हमने क्या किया, हमने इसको एक्सपेंड कर दिया, ठीक है, और आपको पता था ये पैरेलल है और ये आपको पता था पैंसठ है, ठीक है। अब ये भी आपको पता था पैंसठ है, क्यों? क्योंकि ये साइड ए बी और ए ई बराबर है। मैंने आपको बताया एक ट्राइंगल में दो साइड इक्वल तो दो एंगल भी आमने सामने के एंगल भी इक्वल होते हैं। ये पंद्रह, तो ये जो आपका एंगल हो जाएगा सिक्सटी फाइव, तो सिमिलरली ये भी सिक्सटी फाइव क्योंकि वर्टिकली ऑपोजिट है, ठीक। अब ये सिक्सटी फाइव है तो एक्सटीरियर एंगल क्या होता है, sum of two opposite interior angle, ये अस्सी हो जाएगा। अगर ये अस्सी है तो पूरी स्ट्रेट लाइन क्या है, बचा हुआ एंगल सौ। अब ये पूरा सौ है जिसमें से ये सिक्सटी फाइव है तो ये कितना होगा, आप खुद सोचिए थर्टी फाइव हो जाएगा। सिंपल कहानी। यहाँ पे तो स्ट्रेट लाइन का आ गया रूल, मैं इसको सिंपल वे में कन्वर्ट करे दे रहा हूं जिससे आपको मजा आएगा, ठीक है। एक एक लाइन के सवाल है, फंसीएगा नहीं। दो हज़ार बारह का ये क्वेश्चन था, देख सकते हैं आप, ओके। अब इस सवाल को देखिए, ये सवाल आप कैसे करेंगे। देखिए यहाँ पे मैं इसी डायग्राम में इंप्रोवाइज कर रहा हूं, ध्यान से सुनिए। आप करेंगे कैसे मैं आपको बता रहा हूं। आप जब कभी भी मैं क्वेश्चन पुट अप करूं, पॉज करिए, स्टार्ट करिए, और अगर मैं लगा भी रहा हूं तब भी उसके साथ लगाइए। प्रीमियर करने का एक ही मकसद है कि आप उसे प्रैक्टिस करें। अब देखो यहाँ पे आपसे कह रहा है बीसी एसी के बराबर है। बीसी कहां गया भाई, ये, और एसी कहां गया भाई, ये। तो भैया ये भी क्या होगा, पैंसठ होगा कि नहीं होगा। बीसी एसी के बराबर है पैंसठ, और B C is parallel to A E, यानी ये पैरेलल है एई के, ठीक है। चलो अगर मैं इसको बढ़ा दूं और ट्रांसवर्स लाइन देखूं, देखिए यहाँ पे अब ट्रांसवर्स लाइन बन रहा है कि नहीं बन रहा है यहाँ पे। अब आपको क्या एंगल नहीं पता चल पाएगा, जरा गौर से सोचिए। ये अगर पैंसठ है भाई, देखो ये लाइन आप देखो यहाँ पे, ये ट्रायंगल छोड़ दो अभी, ये एंगल आपका कितना बना पैंसठ, तो ये भी एंगल आपका क्या होगा ऑल्टरनेट पैंसठ। अगर ये पैंसठ है तो बहुत ध्यान से देखिए, आपसे पूछा क्या है, सी ए ई पूछा, सी ए ई यानी ये वाला एंगल पूछा है। अब आप खुद सोचो ये बचा हुआ एंगल कितना होगा, बचा हुआ एंगल आपका कितना होगा एक सौ पंद्रह, और इसी में से आपने ट्रायंगल भी निकाल रखा है जिसमें से ये एंगल क्या है पैंसठ है, तो अगर ये पैंसठ है तो बचा हुआ पचास होगा। सिंपल कहानी, मैं एक एक लाइन में सवाल सॉल्व कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि मुझे ट्रांसवर्स लाइन का कॉन्सेप्ट ध्यान है, ठीक है। चलिए इस सवाल को देखिए, ये सवाल कैसे करेंगे। In the given figure following E C is parallel to A B. अब देखो यहाँ पे ए बी है भाई, ये तो हमें साफ साफ दिख भी रहा था। ई सी डी सत्रह सत्तर यानी ये सत्तर है। B D O B D O ये कितना है, बीस है। <clears throat> चलो तो आपसे पूछ क्या रहा है, O B D, O B D ये पूछ रहा है। अरे बहुत आसान सवाल है यार, देखो एक बार बताओ, ये पैरेलल लाइन है, ऑल्टरनेट एंगल सत्तर, अब एक्सटीरियर एंगल भी तो हो गया ये किस ट्रायंगल का, O B C O B D का। अब अगर एक्सटीरियर सत्तर है तो जाहिर सी बात है एक एंगल बी से उसका ऑपोजिट तो दूसरा पचास होगा, तभी सत्तर बनेगा। D option correct. इसको पेन नहीं चलाना था, दिमाग चलाना था। देखिए दो हज़ार बारह का इस तरीके के सवाल पूछे जा रहे हैं। दिक्कत यह है कि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम ज्यादा फेस नहीं किए होते हैं, थ्योरम्स आपको पता नहीं होती है, इसलिए आप अटक जाते हैं।
<clears throat> ये सवाल पे आइए भाई, ये तो बहुत आसान सवाल है, इसको करने का क्या मतलब है। दो हज़ार बारह में ये पूछ रखा है, मतलब समझ में नहीं आया क्यों पूछा। तीनों एंगल जोड़ दो तो ये हो जाएगा two x plus sixty is equal to one twenty one eighty, तो two x is equal to one twenty, x is equal to sixty, खत्म कहानी, उत्तर दो, आगे बढ़ो। ये सवाल देखिए, in the quadrilateral A B C D, D A B D C X, भाई डी सी एक्स के बराबर ये एक्स है तो ये भी एक्स है, ठीक है। ए बी सी, अच्छा ये वन ट्वेंटी है, एक्स नहीं वन ट्वेंटी दे भी रखा है, मैंने आगे नहीं देखा, ठीक। ए बी सी पांच है, ए बी सी एक सौ पांच है, सॉरी एक सौ पांच। अब ये बताओ, ये स्ट्रेट लाइन है ना बी और एक्स, जिसमें से आपका सी एक्स एंगल बना रहा है, जो डी सी एक्स एंगल बना रहा है वो एक सौ बीस है, तो जो डी सी बी एंगल बनाएगा वो साठ होगा। भैया चार एंगल, चार जो एंगल होते हैं क्वाड्रिलेटरल में वो तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होते हैं, सब मिलके एक सौ अस्सी, दो सौ पचासी, दो सौ पचासी के बाद बचा कितना भैया आप खुद सोचिए, पंद्रह, तीन सौ और साठ, यानी पचहत्तर। सी वाला ऑप्शन करेक्ट, खत्म कहानी। आपसे पूछा तो यही ना ए डी सी, भाई यही पूछा ना, ये पचहत्तर होगा, that's it. देखिए इस तरीके के मजेदार सवाल हैं, मैं इसीलिए लेकर आया हूं ताकि आपको एहसास हो सवाल किस तरीके के पूछे जाते हैं। ट्रायंगल में थोड़ा सा चेंज होता है, चलिए देखते हैं। ये सवाल लाइन एंड एंगल का, मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये सवाल, पता है क्यों? क्योंकि ये सवाल आपको सर्कल भी दे रहा है, सब कुछ दे रहा है। अब यहां पे करें कैसे, देखो ओ ए ओ ये सेंटर हो गया, ठीक है, और सी डी बराबर है। अच्छा भाई अगर ये जोड़ा तो भैया ये ए ओ आपका रेडियस है ना, बहुत ध्यान से देखो, तो ए ओ ये भी इसके भी बराबर होगा और ये भी रेडियस होगा, तो भैया ये तो सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल बन गए ना, तो ये साठ हो गए सारे एंगल सिक्सटी डिग्री के, angle O, angle C, angle D, ये तीनों सिक्सटी डिग्री हो गए। अच्छा अब क्या करते हैं, चलो मान लेते हैं ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, ये दोनों एंगल सेम है, ठीक है, तो ये दोनों लाइन सेम है, तो इसका मतलब ये दोनों एंगल भी सेम होंगे, तो तीसरा वाला एंगल वाई एक्स एंगल के बराबर होगा कि नहीं होगा? क्योंकि यहां से भी सेम एंगल बना है, यहां से भी सेम एंगल बना है, और ये सिक्सटी डिग्री है, तो x plus y plus sixty एक सौ अस्सी के बराबर, तो x plus Y बराबर एक सौ बीस। और आपको पता है कि जब x और y बराबर हैं तो भैया x की वैल्यू भी साठ, y की वैल्यू भी साठ, ओके, ये साठ हो गई। अब आप कैसे करोगे, अब यहां पे खुद सोचो, अगर ये साठ तो ये दोनों भी तो साठ साठ हो जाएंगे भाई। अगर हम ये ट्रायंगल बनाएं और इसमें अगर ये एंगल साठ निकल आए और ये दो साइड बराबर हो, तो आप क्या बोलोगे कि ये एंगल भी साठ निकला, ये भी एंगल साठ निकला, तो भाई एंगल ए भी साठ, यानी ये वाला एंगल भी साठ, ये वाला एंगल भी साठ, तो बड़ा ट्रायंगल देखो ए बी पी, ये भी क्या हो जाएगा साठ। आपसे यही पूछा है, A P B sorry A P B भी क्या हो जाएगा साठ।
कुछ करने की जरूरत नहीं, बहुत आसान सवाल था, ठीक है। अब इस सवाल को देखिए, इस सवाल को करेंगे कैसे। अब आपके दिमाग में तमाम ऑपरेशंस चल रहे होंगे, लेकिन मुझे अच्छा सवाल लगा। इसी के बाद इसका दूसरा वाला भी सवाल इसी पर है, बस वहां पे मैंने वैल्यूज पुट कर दी। अब मेरे दिमाग में क्या आ रहा है भाई, जरा गौर से देखो, मैं एक एक करके बनाता हूं। एक्सटीरियर एंगल पहले इसको बना लेते हैं, ठीक है। यहां पे देखो, ये अगर पाई माइनस बी है तो ये एंगल तो बी होगा, होगा कि नहीं होगा। अब देखो ये एंगल एक्स है, ये एंगल ए है, ठीक है, तो ये एंगल क्या होगा, ए प्लस बी होगा, और ये एंगल ऑलरेडी सी दिया हुआ है। तो अब भैया एक्स का रिलेशन बनाना है, जरा गौर से देखो, ये कौन है ई, ये कौन है बी और ये कौन है ए, यानी ई बी ए ट्राइंगल में आपका ये एक्सटीरियर एंगल एक्स ए दो इंटीरियर ऑपोजिट एंगल के सम के बराबर होगा, यानी आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, सी वाला। पेन नहीं चलाना था, सिर्फ दिमाग चलाना था, ठीक है। कौन सी दो थ्योरम लगी, एक्सटीरियर एंगल ट्राइंगल की और आपका स्ट्रेट लाइन की। That's it, मैंने एक लाइन में सवाल सॉल्व कर दिया। अब चलते हैं इसी के ऊपर दूसरा सवाल एक बना है, कैसा है देखते हैं। ये सवाल देखिए, अब यहां पे आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। मैं चाहूंगा कि आप ये खुद करें, मैं आपको बता दे रहा हूं। मैं आपको इसका करने का समय एक तरीके से मान लीजिए आप ये पॉज करके करिएगा, ठीक है, अपने आप से। मैं इसका आंसर बता दे रहा हूं। अब यहां पे जरा गौर से देखो, आपसे पूछ क्या रहा है, E M D, E M D कहां है भाई, जरा गौर से देखो, ई एम डी, एक मिनट, ई एम डी, अच्छा ये एंगल पूछ रहा है, ओके ओके भाई ये देखो, एक बार बताओ, ये एक सौ बीस है किस ट्रायंगल में, ट्रायंगल अगर ए बी सी देखो तो ये कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अगर ये अस्सी हुआ तो अब आप खुद सोचो ये एंगल कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। कौन सा, ई सी एम सौ हो जाएगा। अगर ये सौ हुआ तो भैया ये ब, ये बचा हुआ आपका क्या होगा, आप खुद सोचिए, ये बचा हुआ आपका कितना होगा, सौ प्लस पच्चीस यानी एक सौ पच्चीस। क्यों, exterior angle is the sum of two opposite interior angle. A वाला ऑप्शन करेक्ट है। इतना टफ सवाल नहीं था ये, एक लाइन का सवाल था, ये बात ध्यान में रखिए, कभी भी उलझिएगा नहीं सवालों में कि इतनी लाइंस निकल रही है कैसे करें, don't worry. इस सवाल को देखिए, ये सवाल बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं जानता हूं इसमें आप फंसेंगे। देखिए एडी बराबर बीडी दिया हुआ है, एडी बराबर बीडी दिया हुआ है, इसका मतलब ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा। चलो ठीक है, क्योंकि आमने सामने के साइड्स इक्वल हैं तो ये एंगल भी, और सॉरी एक और चीज है, एसी भी दिया हुआ है बराबर एसी। तो शुरुआत कहां से करते हैं हम, देखो शुरुआत हम करते हैं यहां से देखो, ये जब दो साइड बराबर है तो ए डी सी में देखिए ये एंगल अल्फा, तो ये एंगल भी क्या होगा, अल्फा। ठीक है, अब आप ये ध्यान से समझिए, ये दोनों एंगल अल्फा है और ये ए बी सी का, ए बी डी का, ए बी डी का एक्सटीरियर एंगल है। बहुत ध्यान से देखिए, ए बी डी का एक्सटीरियर एंगल क्या है, ए डी सी, यही है ना एंगल। अब जो ये अल्फा है, ये एंगल डी बी ए और एंगल डी ए बी के बराबर होगा, और क्योंकि आपको ये भी पता है कि ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे, इसका मतलब है भाई ये अल्फा बाई टू होगा और ये अल्फा बाई टू होगा, तभी ये अल्फा बन सकता है इक्वल की स्टेट में। अगर आप एक्स भी एक्स मान लो तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, अल्फा बाई टू ही तो आएगा, है ना। तो अब आप यहां पे गौर से देखिए, अब बड़े ट्रायंगल की तरफ चलते हैं। ये इकहत्तर, ये आपका अल्फा बाई टू, ये आपका अल्फा। अब आप खुद सोचो, इकहत्तर है सॉरी, अब आप खुद सोचो ये दोनों एक इंटीरियर एंगल इस ऑपोजिट एक्सटीरियर एंगल के सम के बराबर होंगे, सॉरी ये दोनों इंटीरियर एंगल का सम इस ऑपोजिट एक्सटीरियर एंगल के बराबर होगा। यहाँ पे alpha plus alpha by two बराबर इकहत्तर होगा, तो थ्री अल्फा बाई टू बराबर इकहत्तर, तो अल्फा बराबर हो जाएगा दो one forty two by three. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन कौन सा करेक्ट है, बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। मजेदार सवाल था, इस तरीके से ही सवाल पूछे जाते हैं। ये सवाल देखिए, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल, मुझे तो ये बहुत अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको चकरा देगा, लाइन इतनी बनी है। अब जरा गौर से देखो, A D D E C, देखो A D D E E C B C बराबर। तो अब यहां से शुरुआत कहां से करोगे भाई, पहले आप शुरुआत करोगे एंगल किस ट्रायंगल से, ई सी बी से। तो ये एंगल अल्फा है तो ये भी अल्फा हो गया, ठीक है। हम ऐसे ही लेके चलते हैं, अल्फा अल्फा। अब आप सोचिए कि ये अल्फा है, ये भी अल्फा है, अब क्या करें। अब आपके दिमाग में क्या आ रहा है, सोचिए, दिमाग से करिए क्वेश्चन को तो आपका काम बन जाएगा, अदरवाइज आप कहीं ना कहीं फंस जाएंगे, ठीक है। अब जरा गौर से देखिए, यहां पे इस सवाल को देखिए, या आप टॉप से बॉटम जाएं, हम ये भी कर सकते हैं। चलो टॉप से बॉटम आते हैं, ठीक। देखो ये क्या है, A D E D E C और बी सी। तो चलो अब हम मान लेते हैं अल्फा, ठीक है, तो ये भी हो गया अल्फा। तो भाई ये दोनों अल्फा हुए तो ये क्या हो गया, टू अल्फा, तो ये भी क्या हो गया, टू अल्फा हो गया। हो गया कि नहीं हो गया? अब जरा गौर से देखिए, अब आप किस ट्रायंगल को लेंगे, बड़े वाले ट्रायंगल। देखो एक चीज समझो, हमने दो ट्रायंगल लिए, कौन से दो ट्रायंगल, देखिए पहले हमने लिया ए डी ई, जिसमें एंगल ए एंगल ई के बराबर है क्योंकि साइड्स बराबर है ए डी और ई डी। अब दूसरा वाला क्या है भाई, यहां पर क्या हुआ, angle E D C exterior angle हो गया किसका, ट्रायंगल ए ई डी का। अब उसमें जो दो ऑपोजिट इंटीरियर थे वो अल्फा अल्फा थे, अल्फा अल्फा कितना हो गया, टू अल्फा हो गया। जैसे ही टू अल्फा हुआ तो हमें पता है कि एंगल डी एंगल सी के बराबर होगा क्योंकि ए ई डी और ई सी बराबर है। देखो चेन हो गई यहां। आप कंफ्यूज हो कि सर यहाँ पे तो यहाँ पे तो एक्सटीरियर एंगल बन नहीं रहा है, अब क्या करें, बन रहा है। अब आप किस ट्रायंगल को देखेंगे, अब आप देखेंगे बड़े ट्रायंगल को ई ए सी को, ठीक है। ई ए सी में अगर आप जरा गौर से देखें तो एक्सटीरियर एंगल कौन सा बन रहा है, सी ई बी, यही बन रहा है सी ई बी। भाई ये एंगल आपका एक्सटीरियर बन रहा है कि नहीं बन रहा है, किस ट्रायंगल का, इस ट्रायंगल का। सॉरी बड़ी गंदी ड्राइंग है, टाइप करने में ज्यादा आसान लगता है। देखो ये है ट्रायंगल, ठीक है, ये ट्रायंगल रहा और ये साइड है, ठीक है। अब आप खुद सोचिए इसमें एक एंगल है टू अल्फा, दूसरा है अल्फा, ठीक है, तो ये हो जाएगा थ्री अल्फा, और क्योंकि ई सी और बी सी बराबर है तो ये भी थ्री अल्फा हो जाएगा। अब आपसे पूछा गया एंगल ए और angle B, angle A alpha था, एंगल बी थ्री अल्फा था, यानी इसका मतलब है वन रेशियो थ्री। आपका उत्तर कौन सा हुआ, सॉरी ए वाला ऑप्शन था। ये मजेदार सवाल, इस तरीके के सवाल आपके पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैं करा रहा हूं। एग्जामिनेशन पैटर्न पे चल रहा है, ध्यान से करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। थ्योरम कौन सी लग रही है भाई, एक्सटीरियर एंगल जो सबको पता होती है, ऑपोजिट एंगल अगर इक्वल है तो ऑपोजिट साइड्स भी क्या होंगी, इक्वल होंगी। यही चीजें ध्यान में रखनी है, ओके। इस सवाल को देखिए, ये सवाल कैसे करेंगे आप भाई, जरा गौर से सोचो। कह रहा है A M is equal to A D, A M is equal to A D, तो हमें तो ये पता है कि ये अल्फा है तो ये भी क्या होगा, अल्फा होगा। मुझे मुंह जबानी आंसर पता है इसका, ठीक है, लेकिन मैं चाहूंगा आप देखें। अब क्या कह रहा है, C D is an angle bisector. अच्छा सी डी कहाँ है भाई, अच्छा ये सी डी जो है इसका मतलब ये आपका थीटा है, तो ये भी एंगल क्या होगा, थीटा होगा। चलो ठीक है, तो आपका एम ए सी पूछ रहा है। अच्छा अब कैसे करें भाई, सोचिए, दिमाग लगाइए। अच्छा एक बात बताओ, ये अल्फा आपका किसके बराबर है? अल्फा अगर आप देखें तो ट्रायंगल डी बी सी में एक्सटीरियर एंगल है, एंगल सी डी ए जो है एक्सटीरियर एंगल है कि नहीं है, किसका, इस ट्रायंगल का। अगर ये अल्फा है तो भैया अल्फा तिरसठ और थीटा के बराबर होगा, सिक्सटी थ्री अब जरा गौर से देखो, सिक्सटी थ्री प्लस थीटा के बराबर होगा। अब आप खुद सोचिए ये थीटा, ठीक है, तो ये भी एंगल क्या होगा, सिक्सटी थ्री प्लस थीटा होगा। कौन सा angle A M D sixty three plus theta के बराबर होगा, क्योंकि सेम साइड है। अब आप खुद सोचिए यहां पर कि ये एंगल बाइसेक्टर है, ठीक है, और ये अल्फा है आपका ए एम डी, जो कि एक्सटीरियर एंगल होगा, एक्सटीरियर एंगल होगा of triangle C M A का। इसके अनुसार अगर एक एंगल आपका थीटा बन चुका है तो दूसरा आपका सिक्सटी थ्री तो बनेगा, क्योंकि टोटल कितना है सिक्सटी थ्री प्लस थीटा। भाई खुद सोचो, अगर ये एंगल थीटा है और ये अल्फा आपका किसके बराबर है, सिक्सटी थ्री प्लस थीटा के बराबर, तो भाई अगर ये थीटा है तो ये सिक्सटी थ्री तो होगा। तो आपका आंसर सिक्सटी थ्री है, इसमें कुछ करना नहीं था, ये रटा रटाया हुआ सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन आपको ध्यान से पढ़ना है, ये चीज ध्यान रखिए, ठीक है। कितना माइन्यूट सा डिफरेंस था इसमें, मजा आया। चलो ये सवाल देखिए, ये सवाल कैसे करेंगे। Triangle A B C D, बहुत अच्छा सवाल है। कह रहा है कि भाई A B C D is a square, ठीक है, चलो तो ये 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 इक्वल है सब, ठीक है। अब उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद कहता है O B C, O B C equilateral triangle है, तो इसका मतलब ये ये और ये साइड बराबर है। चलो ठीक है, तो डी ओ ए बताओ, हम्म साठ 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 दे ही दिया है। डी ओ ए का मतलब ये, आप कहोगे सर एक सौ बीस, गलत यार, एक सौ बीस कैसे हो सकता है, कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। फिर कहोगे साठ, वर्टिकली ऑपोजिट भी नहीं है, क्यों? क्योंकि ये मिड से ऊपर है। अब क्या करें, चलो देखते हैं, कुछ ना कुछ तो किया जाएगा, जुगाड़ है, बनाई जाएगी भाई। अच्छा एक बात बताओ, ये टोटल नब्बे के बराबर होता है, तो ये तो मिल गया तीस। अब ये अगर तीस है तो आप खुद सोचिए, इस ट्रायंगल में लीजिए, किसमें, ट्रायंगल, अब यहां पे चेंज कर लेता हूं, ट्रायंगल डी ओ सी को लो, जिसमें से सी डी आपका ओ सी के बराबर है साइड, तो इसका मतलब है angle D, angle C D O, angle C O D के बराबर होगा। अब ये दोनों बराबर है, तीसरा एंगल पता है तीस, तो ये कितना हो जाएगा भाई पचहत्तर पचहत्तर। तो भाई देखो सिमिलरली जिस तरीके से ये पचहत्तर पता चला, ये भी पचहत्तर है, तो सिमिलरली ये भी क्या होगा पचहत्तर होगा, ये भी पचहत्तर होगा। अब आप खुद सोचो, ये पूरा सर्कल चक्का तीन सौ साठ के बराबर होता है, तो आपका जो फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा भाई, डेढ़ सौ, डेढ़ सौ, दो सौ दस, दो सौ दस, तीन सौ साठ में से घटाओ, कितना हो गया डेढ़ सौ। That's a correct answer. तो आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। ये मजेदार सवाल थे, ठीक है।
अब आती है बात <clears throat> एक ट्रायंगल की, राइट एंगल ट्रायंगल। इस पे मैंने आपको थ्योरम कराई है, जाके देख लीजिएगा। वो जितने भी फॉर्मूले हैं वो दिमाग में आपके बस जाने चाहिए, ठीक है। मैं यहां पे आपको डायरेक्ट रिजल्ट बता रहा हूं। अगर आप जरा गौर से देखें तो बी ए सी, जिसमें ए क्या है नब्बे डिग्री, ए बी सी, ठीक है। चलो, from A perpendicular drawn on B C, A D हो जाएगा, ठीक है। चलो, which one of the following is correct. देखो एक बात समझो, अब ये राइट एंगल ट्रायंगल की थ्योरम है, इसमें तीन ट्रायंगल बनते हैं और तीनों कॉन्ग्रुएंट होते हैं, सॉरी सिमिलर होते हैं एक दूसरे के, कॉन्ग्रुएंट नहीं सिमिलर। यानी कौन कौन से ट्रायंगल बनेंगे, A B C, D B A. देखो यहाँ पे अगर मैं इसको मान लूं अल्फा, ये हो जाएगा बीटा, है ना। अब आपको पता है ये नब्बे डिग्री है, तो इन दोनों का सम भी नब्बे डिग्री होना चाहिए। और यहां पर आपको क्या दिख रहा है, एंगल ए किस तरीके से है, अल्फा प्लस बीटा बराबर नब्बे। तो अगर एक अल्फा बीटा हो गया तो दूसरा वाला ऑटोमेटिकली अल्फा होगा, और दूसरे ट्रायंगल में अगर ये अल्फा है तो दूसरा वाला ऑटोमेटिकली बीटा होगा। इसका मतलब अगर हम दिखाएं तो आपको क्या नजर आ रहा है भाई, आपको सीधा सीधा नजर आएगा कि ट्रायंगल, तीन ट्रायंगल बन रहे हैं, कौन कौन से, A B C, D B A और डी ए सी, तीनों कॉन्ग्रुएंट एक दूसरे के, इसलिए आपका जो उत्तर है वो सी वाला करेक्ट है। ये थ्योरम मैंने प्रूव कराई है, आप वीडियो में देख लीजिएगा, ठीक है। चलो सिमिलरली इस क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन मैं चाहूंगा आपके लिए होमवर्क है, मुझे इसका आंसर आप बताएंगे। मैं इसको जानबूझ के नहीं करा रहा हूं क्योंकि मैं इसके ऊपर थ्योरम करा चुका हूं, सिमिलर क्वेश्चन है, ध्यान से करिए थ्योरम। मुझे मुझे इसका होमवर्क का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में इस वीडियो के लिख कर जरूर देंगे। देखिए अगर इंटरेस्टेड होंगे तो आप जरूर लिख के देंगे। क्वेश्चन आपके सामने है, बहुत ज्यादा पुराना नहीं है, दो हज़ार सत्रह का है। मैं इसका सोल्यूशन नेक्स्ट वीडियो में जरूर से जरूर करा दूंगा, ओके। लेकिन आप मुझे अगर होमवर्क में इसको करके देंगे तब, ये बात ध्यान में रखिए, ठीक है। चलो इस सवाल को देखो, अगेन सिमिलर पैटर्न पे। अब ये मैं आपको बता दे रहा हूं, ध्यान से देखिए क्या कह रहा है, एक triangle A B C, A B C, A D is perpendicular on B C, ठीक है, बी ए सी यानी जो एंगल ए है वो नब्बे डिग्री है, वही चीज खेल रही है, देखो ए बी डी ए हो गया है ना, ऑलराइट, बी ए सी नब्बे। अब यहां पे एक चीज सोचो, आपको दिया हुआ है ए बी बराबर सी, सॉरी सी, ठीक है, बी सी बराबर ए, आपको सी ए बराबर सॉरी सी ए बराबर आपको बी दिया हुआ है, सॉरी सी ए बराबर बी दिया है, जस्ट मिनट मैं रिमूव कर दूं थोड़ी चीजें। देखिए सी ए बराबर बी दिया हुआ है, ए डी बराबर पी दिया है और ए बी बराबर सी दिया हुआ है, ठीक है।
ए बी बराबर सी दिया हुआ है। अब आप करोगे कैसे, इसमें रिलेशन कैसे? तो भैया हम सबसे इंपॉर्टेंट जो रिलेशन है वो क्या लगाएंगे, एक ट्राइंगल को अगर उसमें दो राइट एंगल बन रहे हैं, ठीक है, कौन, एक परपेंडिकुलर एडी है, दूसरा परपेंडिकुलर सी है, तो उसका जो एरिया होता है ट्राइंगल का क्या होता है, half into base into perpendicular. अब अगर हम ट्राइंगल एबीसी को लें तो इसमें दो तरीके से एरिया निकल सकता है, एक परपेंडिकुलर है आपकी सी ए और बेस है ए बी, दूसरा परपेंडिकुलर है आपका ए डी और बे, बेस है बी सी। पुट कर दीजिए सारी वैल्यू, आपका आंसर आ जाएगा। सी ए का मतलब बी, ए बी का मतलब सी, ए डी का मतलब पी, बी सी का मतलब कितना हो जाएगा भाई ए। तो पी बराबर कितना हो जाएगा B C upon A, that's the correct answer. C option correct है, कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, इसके जितने फॉर्मूले हैं आप देख लीजिएगा, मैंने थ्योरम में करा दिया, ठीक है। इस सवाल को देखिए, यहां पे ये अच्छा सवाल है, पूछा गया सवाल है इसलिए मैंने पुट अप कर दिया है। याद रखिए जब मैं सर्कल कराऊंगा कुछ जबरदस्त सवाल होंगे, तब इन सब थ्योरम्स का भी इस्तेमाल उस सर्कल में होगा, इसलिए अपना दिमाग बिल्कुल खुला रखेंगे आप। थ्योरम्स आपको मुंह जबानी एकदम याद होनी चाहिए। मेरी कोशिश होगी एक छोटे छोटे videos शॉर्ट सीरीज के बना के डाल दूं, ठीक है। अब यहां पे जरा गौर से देखिए, एंगल ए बराबर अस्सी डिग्री, एंगल ए अस्सी है, ठीक है भाई, एंगल ए बी सी साठ है, साठ है, ठीक है भाई। चलो तो भैया ये आठ से चौदह, चौदह ये कितना हो जाएगा अस्सी, चालीस, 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 सॉरी चालीस। और यहां पे कह रहा है B D and C D bisect, B D and C D bisect, ठीक है। अब यहां पे जरा गौर से देखो, ये चालीस था तो इसका मतलब ये बीस हो गया, ठीक है, ये साठ था तो ये तीस हो गया, तो ये बचा हुआ y कितना हुआ, ये y कितना हो जाएगा भाई एक सौ तीस। अब x आपका बीस, y एक सौ तीस, भैया बहुत आसान सवाल, कौन सा, C वाला, ठीक है। इस सवाल को देखिए, ये सवाल आपका सिमिलैरिटी पर है। सिमिलैरिटी आप सभी ने पढ़ रखी होगी। सिमिलैरिटी क्या होती है, जब दो ट्राइंगल के एंगल्स सिमिलर हों तो उनकी साइड्स का रेशियो क्या हो जाता है, इक्वल हो जाता है। Not only sides, altitude, angle bisector, median और ये सारी चीजें जो आप पेरीमीटर, ये सारी चीजें क्या होती हैं, इक्वल। जैसे हम कहें एंगल ए बराबर एंगल पी, एंगल बी बराबर एंगल क्यू, एंगल सी बराबर angle R. तो क्या हो जाएगा, angle A B C similar to angle sorry triangle A B C similar to triangle P Q R. तो साइड्स क्या हो जाएंगी, ए बी, इसकी साइड क्या होगी पी क्यू, दूसरी बी सी, फिर क्यू आर और तीसरी सी ए और आर पी। ठीक है, सिमिलरली अब इसी के क्या होंगे, पेरीमीटर, एंगल बाइसेक्टर, मीडियन, ये सारी चीजें आपकी क्या होंगी, रेशियो में इक्वल। और अगर इनका एरिया बात करें तो इनकी साइड के क्या हो जाएंगे, स्क्वायर के बराबर। ओके, तो अब यहां पे हमारे सामने क्या बन रहा है, चलिए देखते हैं। हमारे सामने कह रहा है E C E C parallel to A M, okay, parallel to D N. ठीक है भाई, हमें ट्राइंगल दिखना शुरू हो गया। अब हम क्या करेंगे, हम दो ट्राइंगल लेके चल रहे हैं। हमें क्या चाहिए, डी सी पूछ रहा है, डी सी बताओ, डी सी, डी सी का मतलब है ये पूरी लाइन। ठीक है, चलो पहले हम लेके चलते हैं। अगर हम इस ट्राइंगल को लें, अब देखो ये और ये पैरेलल है, ठीक है, A M B E C, ये अट्ठारह है भाई साहब, और ये आपको दिया हुआ है, देखो ए बी पांच है और बी सी आपका दस है। ठीक है, अब हम जरा गौर से देखें तो ये एंगल इस एंगल के बराबर है, क्योंकि ये लाइन पैरेलल है तो ये angle angle C angle A के बराबर होगा और एंगल एम एंगल ई के बराबर होगा। तो हम बोल सकते हैं ए सी बी बी, ठीक है, और एम ई। देखो उसी सीक्वेंस में लिखना सीखो, कभी दिक्कत नहीं होगी। तो यहां पे हो जाएगा A B upon C B is equal to B M upon B E is equal to A M upon C E. देखते जाओ, जिसकी जरूरत है वही हम लेंगे, तो सी ई और ए एम जरूर लेंगे क्योंकि हमें इसकी जरूरत है, और ए एम मिल जाएगा। अब दूसरा वाला क्या है, A B upon B C. तो देखो यहाँ पे हम इन दोनों को सपोज करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जरा गौर से देखिए, मैं यहां से कुछ चीजें हटा देता हूं, ठीक है, ये हटा दूं ताकि भाई इतना तो अंदाजा हो गया होगा आपको कि थ्योरम क्या होती है, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे जरा गौर से देखो, A B upon C B is equal to A M upon C E. बहुत ही ऑथेंटिक मेथड में बता रहा हूं। ए एम आपका कितना है, जरा गौर से देखिए, नहीं पता, तो ए एम बराबर क्या हो जाएगा, A B C E upon C B. A B कितना दिया हुआ है पांच, सी ई कितना दिया हुआ है जरा देखते हैं, सी ई कहां गया भाई अट्ठारह, और divided by C B, C B कितना है दस, यानी ये कितना हो जाएगा पांच दो दो और ये नौ, यानी ए एम आपका नौ हो गया। अब हम ट्राइंगल लगाएंगे कौन कौन सा, भाई जरा गौर से देखिए, तो ये आपका नौ हो जाएगा, ठीक है। अब हम ट्राइंगल लगाएंगे, चलो अब यहां से ये हटा दो, देखिए जगह कम है इसलिए ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब ये अच्छा सवाल है, इस तरीके के सवाल आपके एग्जाम में आया है पर एक्स वाई करके आया है, मैं इसको वैल्यू में कन्वर्ट कर रहा हूं। अब मैं ट्रायंगल लेके चलूंगा, कौन सा, ये वाला, डी सी एन, और ये हो जाएगा ए एम। भैया देखो ये पैरेलल इसके है ना, तो भैया ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, ये एंगल तो बराबर है ही, और ये कॉमन तीनों में है, यानी इसका मतलब है एंगल ए, ठीक है, एंगल डी, ठीक, angle C, angle C, angle M और एंगल एन सिमिलर, ये ट्रायंगल एक दूसरे के सिमिलर। अब हमें A C upon D C is equal to C M upon C N, एक बार आपने लिखा दो तीन बार अपने हाथ से, बस उसके बाद तो आप रट्टा मार लोगे, ये ध्यान रखना। ये सारा खेल सीक्वेंस का है, प्रोसीजर का है, प्रोसीजर गलत मत करना, बस ये बात ध्यान में रखिए, ठीक है। अब हम कौन कौन सा लेंगे, देखो हमें ए एम पता है तो ए एम और डी एन तो जरूर आएगा क्योंकि डी एन की वैल्यू भी हमें पता है। तो ए एम कितना है नौ, डी एन कितना है पंद्रह, ठीक। अब आपकी कौन सी वैल्यू चाहिए भाई, देखो हमें अगर चाहिए तो हमें ए सी और डी सी। अब देखो यहाँ पे ए सी पता है, ए सी कितना है भाई, ए सी पूरा कितना है भाई, ए बी और बी सी मिला दो पंद्रह हो जाएगा, डिवाइडेड बाय, अब यहाँ पे सोचिए, ठीक है, देखो डिवाइडेड बाय कितना होगा भाई, यहाँ पे कहां गया सी डी, सी डी है ना, तो ये हो जाएगा तीन पांच तीन पांच, यानी सी डी आपका पच्चीस। तो आपका जो उत्तर है वो सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। It was a really really good question, ठीक है। तो इस तरीके के सवाल मैं करा रहा हूं ताकि आपको कहीं एग्जाम में फंसे ना, ये बात ध्यान में रखिए। वो पसंद आ रहा है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिए। In the given figure A B C D is a quadrilateral with A B parallel, यानी ए बी पैरेलल है डी सी के, ठीक है। A D is parallel to B C, A D is parallel to B C, A D C is a right angle triangle, चलो भाई ठीक है। If the perimeter of the A B E, triangle A B E, यानी आपने यहां पर पेरीमीटर देखिए, पेरीमीटर क्या होता है, सभी साइड्स का सम। अब एक बात यहां पे समझो, यहां पे आपको कंक्लूजन यहीं पे इसी से निकल के आ रहा है क्या, अगर ये दो एंगल सिमिलर है तो इसका मतलब ये दो साइड भी सिमिलर होंगी। अब तीसरा एंगल निकालना मुश्किल है नहीं, वो भी सिक्सटी डिग्री होगा, इसका मतलब तीनों साइड्स यहाँ पे बराबर है। अब कहने का मतलब ये है कि अगर तीनों साइड्स बराबर है तो हर एक साइड टू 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 के है, बराबर है, ठीक है। अगर ये टू है तो बहुत ध्यान से देखिए, अब यहां पे आप खुद सोचिए, ये नाइंटी है तो भैया ये क्या हो जाएगा आपका थर्टी हो जाएगा, हो जाएगा कि नहीं, और ये कितना हो जाएगा सिक्सटी हो जाएगा।
भाई, क्योंकि आपका ये पैरेलल है और परपेंडिकुलर जा रहा है। अब आप खुद सोचो, कोई भी चीज परपेंडिकुलर जाती है तो वो नब्बे डिग्री अगर सामने वाली साइड पे मिल रही है तो जाहिर सी बात है इस साइड पे भी नब्बे डिग्री होगी। क्यों? क्योंकि कंडीशन क्या है, A B is parallel to D C. तो हमें यहां पे मिल गया। अब हम यहां पे अगर लगाएं भी तो साइन थर्टी बराबर क्या होता है, वन बाय टू। कायदे से देखा जाए तो ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड है, लेकिन अगर आप समझा भी सके तो समझा सकते हैं कैसे। Sine thirty, sine thirty one by two, इसका मतलब है वन कौन होगा, डी ई। अगर ये टू है, ये वन है, तो ये रूट थ्री होगा। हमारे पास सारा डेटा आ गया। अगर ये रूट थ्री है तो ये वैल्यू भी रूट थ्री है और ये दोनों वैल्यूज टू है। इसका मतलब है ये रेक्टेंगल हो गया, और रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, एल इंटू बी, यानी two into what, root three. So आपका पहला ऑप्शन क्या है, करेक्ट। हमने पेन नहीं चलाना है, सिर्फ प्रॉपर्टी ध्यान रखनी है, आसान वे में हम कर ले जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हमारा नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है, in the given figure A B C D is a parallelogram, P is a point in B C such that P B P B one और P C to. ठीक है भाई, D P is produced, यानी D P is produced to meet A B, ठीक है, एट Q, Q पे मिल रही है। If the area of B P Q, यानी ये एरिया जो है आपका वो ट्वेंटी स्क्वायर यूनिट के बराबर है। ठीक, what is the area of D C P? अब यहां पे थोड़ा सा आपको सिमिलैरिटी समझनी होगी, बहुत ध्यान से देखिए। अगर हम यहाँ पे ये ट्रायंगल, अगर हम ये डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ कर लें, देखो पैरेललोग्राम का रूल याद रखना, कभी दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, अब देखो ये P है, ये आपका B है, ये Q है, ये C है, ये D है, ये A है। अब जरा गौर से देखो, ये वन और ये क्या टू। ठीक है भाई, चलिए तो आपको इसका एरिया पता है बीस। अब जरा हम दो ट्रायंगल को लेके चले, क्या angle D, angle D angle Q के बराबर नहीं होगा? बिल्कुल होगा। बहुत ध्यान से देखिए, एंगल डी एंगल क्यू के बराबर है और एंगल पी दोनों जगह पे कॉमन है। ठीक है, ये एंगल वर्टिकली ऑपोजिट। अब हम बात करेंगे सी की। ये सारा खेल क्या हो रहा है, ऑल्टरनेट एंगल्स का खेल हो रहा है, यानी सी आपका बी के बराबर। तो हम बोल सकते हैं triangle D P C is triangle Q P B के सिमिलर है। तो यहां पे साइड्स का ratio D P upon Q P, P C upon P B, D C upon Q B. ठीक है, आपके सामने हो गया। अब आपको पता है जब बात यहां पे एरिया की होती है तो इन सभी साइड का क्या हो जाता है, स्क्वायर हो जाता है। सिमिलैरिटी का रूल लग रहा है यहाँ पे, बहुत ध्यान से समझिए, इसे मैं सिर्फ समझा के चल रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। <clears throat> तो इसका मतलब है कौन सा triangle D P, area of triangle D P, यानी हम बोल सकते हैं area of triangle D P C divided by area of triangle Q P B. Okay, आपको क्या चाहिए, डीपीसी का ही एरिया चाहिए, डीसीपी या डीपीसी। तो यहां पे डीपीसी की अगर हम बात करें तो यहां पर कौन सी साइड लेके चलोगे भाई, जो कॉमन हो, कौन सी, पीबी और पीसी। तो देखो पीसी और पीबी यहां पे मिल रहा है, पीसी आपका टू है, टू यानी फोर बाय वन हो जाएगा। अब यहां पे जरा गौर से देखिए, क्यूपीबी, क्यूपीबी का एरिया कितना है, ये एरिया बीस है, तो इसका मतलब है इसका एरिया हो जाएगा अस्सी। अस्सी कोई ऑप्शन नहीं मैच कर रहा है, कौन सा ऑप्शन है, डी वाला। बहुत ही अच्छा सवाल था, ध्यान से रख के करिए, पैरेललोग्राम में ध्यान रखिएगा इस बात का। और ये सब पूछे गए सवाल है, आपके सामने सारी चीजें हैं, आप देख के समझ भी सकते हैं। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस को। भाई अगर समझ में आ रहा हो तो लाइक करते रहिएगा, क्योंकि आप लोग लाइक करने में काफी कंजूसी करते हैं। हम लोग मेहनत करके आपके लिए कंटेंट बनाते हैं। आप चैनल पे कोई भी वीडियो उठा के देख लीजिए, वहां पर सारे वीडियोस आपके इंपॉर्टेंट एग्जाम से रिलेटेड हैं, चाहे एनडीए। सबसे अच्छी बात पता है क्या, सारे डिफेंस एग्जाम का आपको डेटा यहीं पे मिल जाएगा, तो कहीं जाने की जरूरत नहीं है। ओके, चलो इस सवाल को देखिए। इस सवाल कह रहा है A B C D is a rhombus. It's a very good question. क्यों? क्योंकि इसमें ये आपसे मेहनत करा रहा है। अब ये आपके कॉन्सेप्ट जज करेगा, और मैंने रोम्बस का आपको डेरिवेशन भी कराया हुआ है। <clears throat> देखिए A B C D is a rhombus, A B C D is a rhombus, A C and B D, ठीक है भाई। रोम्बस की प्रॉपर्टी ये होती है कि ए जो डायगोनल्स होते हैं इनके साइड्स तो बराबर होती हैं, पर जो डायगोनल्स होते हैं वो परपेंडिकुलरली परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को, यानी एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे, इक्वल नहीं होते बट एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे। तो देखो पहला ऑप्शन अगर आप देखें तो यहाँ पे ऑप्शन को करेक्ट करना है, A C B D bisect each other but not necessarily perpendicular, तो रॉन्ग है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करते हैं भाई। यहाँ पे समझिए, A C B D are perpendicular to each other but not necessarily bisect, गलत है। A C B D bisect each other and perpendicular to each other, बिल्कुल सही है, सॉरी यहाँ पे करेक्ट होगा, correct. A C B D neither bisect, ये भी गलत है। तो आपका सी ऑप्शन करेक्ट है, आपको पेन नहीं चलाना था इस क्वेश्चन में, दिमाग चलाना था, ठीक है, ध्यान से करिए। इस सवाल को देखिए, बहुत अच्छा सवाल है, इसको कैसे करेंगे अब आप यहां पे जरा गौर से देखिए। कह रहा है A B C D is a trapezium, ठीक है भाई, E F is parallel, E F is parallel to A D and B parallel to A D and B G, मेरे ख्याल से बी जी नहीं है, ये आपका बी सी होगा, ठीक है। अगर इसे जी भी ले लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, सी ले लो, ये सी होगा, बी जी नहीं है, बी जी आपका कोई एलिमेंट ही नहीं दिख रहा है। चलो अब हम क्या करेंगे देखते हैं। देखिए गौर से देखिए, अब यहां पे आप करोगे क्या, यही चीज समझनी भाई। देखो ये नाइंटी है, ठीक है। देखिए अगर हम इसको यहां पर ड्रॉ कर लें, डायग्राम ड्रॉ करना काफी मुश्किल हो जाता है, देखा कहीं ना कहीं हाथ हिल जाता है। Just a minute, diagram important है, उसको समझिए, कभी दिक्कत नहीं होगी आपको। देखो यहाँ पे A D B C E F, ठीक है। अब ये आपका जा रहा है एंगल Z, ये आपका एक सौ बीस, ये आपका Y degree, ये आपका X degree. बहुत ध्यान से देखिए, ये अगर नब्बे है, ये पचास है, तो नौ पांच कितना होता है चौदह। <clears throat> यहाँ पे ध्यान से, नौ पांच चौदह यानी एक सौ चालीस, तो ये वाला भी कितना होगा चालीस। हमारे पास एक डेटा आ गया एंगल ए, क्यों? क्योंकि हम लगाएंगे ट्रायंगल की प्रॉपर्टी, सीधी सी बात है। अब आप एक बात समझिए, अगर ये नब्बे डिग्री है तो भाई जाहिर सी बात है परपेंडिकुलर सामने वाला भी होगा, क्यों? क्योंकि A D is parallel to B C is parallel to E C, यानी ये एंगल आपका आएगा पचास, ठीक है। आपके पास एंगल्स आते जा रहे हैं। अब बहुत ध्यान से देखिए, अब यहां पर हम मैच कराएंगे पैरेलल लाइन का, यानी ऑल्टरनेट एडजेसेंट ऑल्टरनेट एंगल। <clears throat> देखिए यहाँ पे ये अगर पचास डिग्री है तो एंगल ये कौन सा है, ये जो भी होगा <clears throat> वो भी पचास डिग्री होगा। तो वर्टिकली ऑपोजिट के हिसाब से Z भी क्या हो गया, पचास डिग्री हो गया। इसका मतलब आपके पास डेटा कितना आ गया, अब जरा गौर से देखिए, सब मुंह जबानी हो रहा है। ये आपका पचास डिग्री, ये भी पचास, तो इसका मतलब ये क्या होगा एक सौ तीस होगा कि नहीं होगा। ये आपका कितना निकल के आया पचास डिग्री, ये आपका एक सौ बीस। तो क्या एंगल वाई नहीं बता सकते हो? बिल्कुल बता सकते हो भाई। देखो एक सौ अस्सी और एक सौ बीस कितना हुआ तीन सौ, तीन सौ के बाद बचा कौन साठ, तभी तीन सौ साठ होगा। क्यों? क्योंकि अब हम A और इसको क्या ले सकते हो, ई एफ जी यहां पे ले सकते हो, ठीक है। यहां पर आप ले सकते हैं कि जी जी मत जी ले लो या क्यू ले लो, ये दोनों क्या है वही यहां पे समझिए, A Q F D is a quadrilateral, quadrilateral के सभी एंगल्स का सम तीन सौ साठ डिग्री होता है, इसलिए आप इजी वे में इसको सॉल्व कर लेंगे और मेरे ख्याल से आपका ऑप्शन सी करेक्ट आएगा। पूछा गया सवाल है, ध्यान से करिएगा, कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अगला सवाल बहुत अच्छा सवाल है, देखिए इसको कैसे आप करेंगे। A B C D is a quadrilateral such that B C is equal to A B. तो अब यहां पे देखो हमें लॉजिक लगाना है, ठीक है। A B C D A B C D, B C आपका इक्वल है ए बी के, ठीक है भाई। C D is greater than, अब देखो C D is clearly greater than A D, तो जो साइड बड़ी है, तो अब आपसे पूछ रहा है B A D B C D, B A D B C D, यानी बी ए डी ये एंगल, ठीक है, और बी सी डी ये एंगल। क्लियरली अब आप यहां पर अगर ध्यान से देखें तो आपको यहां पे क्या पता चलेगा भाई, एक बात बताइए, अगर हम देखें तो जिसके सामने भुजा बड़ी है, ठीक है, उसका एंगल बड़ा होगा, यानी इसका मतलब है angle B A D should be greater than B C D. ये बात आप सभी को पता होनी चाहिए, ओके। तो आपका जो ऑप्शन है वो सी वाला करेक्ट होगा। भाई हम क्या बोलते हैं, देखो ये मान लो ऑब्ट्यूज एंगल ट्रायंगल है, अब ये एंगल भाई जाहिर सी बात है ग्रेटर देन नाइंटी डिग्री है, तो सबसे बड़ी भुजा कौन सी हो रही है, ग्रेटर साइड यही हो रही है, उसके सामने की साइड, तो इसके सामने का हम सीधा एंगल बता देंगे, क्यों, क्योंकि ये इसके सामने के ही है। तो इस तरीके से आपको सवाल सॉल्व करना है लॉजिक के साथ। अगला यहां पे देखिए, यहां पे कैसे कर रहे हैं, two tight rods A B and C D symmetrically lying on a horizontal A B. चलो ठीक है, they are kept intact by two strings A C and B D. Okay, हम मान लेते हैं ये ए बी है, जाहिर सी बात है ए बी बड़ा है क्योंकि ए प्लस बी है, ठीक है, और ये सी डी है। ये दो स्प्रिंग से बंधा हुआ है, ए सी और बी डी। अब लॉजिक क्या कहता है, ये बन रहा है आपका ए प्लस बी और ये आपका बन रहा है ए माइनस बी। अब एक बात बताओ, ये साइड आपकी सपोज कर लो E F, E F has to be equal to C D, यानी ये ए माइनस बी होगी, होगी कि नहीं होगी? और आपको यहां पे आगे दिया हुआ है कि the perpendicular distance between rods, यानी कौन, ए बी और सी डी का ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी ये डिस्टेंस आपकी दी हुई है कितनी, ए। तो सिमिलरली पैरेलली अगर हम यहां पे भी देखें तो ये भी डिस्टेंस क्या है, ए। अब आप आगे क्या करोगे, ये ए माइनस बी है और ये ए प्लस बी है। क्लियरली भाई ए माइनस बी में अगर आप दो बी जोड़ोगे तभी एक बी एलिमिनेट होगा, यानी इसका मतलब है ये साइड बी हो गई, ये भी साइड बी हो गई, इक्वल होगी। ये बात ध्यान में रखिए क्योंकि परपेंडिकुलर डिस्टेंस लिया है। तो हम कहेंगे कि बी है ये, ए है ये, तो आपका ए सी हो जाएगा under root of A square plus B square. Option D is the correct one.
किसकी हेल्प से हमने किया? पाइथागोरस की हेल्प से। देखिए इस तरीके के सवाल आपके लॉजिकल सवाल हैं, ध्यान रखिए। इन सब बस कुछ होता नहीं है इन सवालों में, आसान होते हैं लेकिन आप कंफ्यूज हो जाते हैं। उन कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम आपके लिए ये सेशन लेकर आए। और जिसको भाई समझ में आ रहा हो तो इसको शेयर और लाइक जरूर करता रहे, और जिसने सब्सक्राइब नहीं किया इस चैनल को अभी तक कर ले, ठीक है। अगला सवाल देखिए, बहुत अच्छा सवाल कह रहा है इन, अब देखो दो तरीके के सवाल आपके बनते हैं, एक जिसमें आपका डायग्राम दिया जाता है, एक जिसमें डायग्राम बनवाया जाता है। I would prefer, मैं उस क्वेश्चन की प्रैक्टिस आपको ज्यादा कराना चाहूंगा जिसमें आपको डायग्राम बनाना है और जिसमें कॉन्सेप्ट पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि आप फंसते उन्हीं सवालों में हैं। Okay, in a trapezium the two non parallel sides of length each being five centimetre. इसका मतलब है ट्रेपीजियम क्या होता है? पैरेलल साइड्स होती हैं, ठीक है, और ये बराबर हो रही है। ध्यान से देखिए, ये पांच है तो ये भी पांच होगी। The parallel sides are at a distance of three, यानी ये तीन सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे। क्लियरली अगर हम ट्रेपीजियम, अगर हम ट्रिपलेट्स की बात करें तो आपका A B C D E F, यानी आपका डी ई और एफ सी दोनों बराबर होंगे, ठीक है, यानी ये चार चार सेंटीमीटर। अब आपको पता है क्या कह रहा है, if the smaller side of the parallel side has two length, यानी ये दो सेंटीमीटर की है, तो पूछ रहा है डायगोनल बताओ। डायगोनल बताना बहुत आसान है। देखिए हम यहाँ पे जोड़ेंगे सिमिलर, ये टू हो जाएगी, ये फोर यानी सिक्स, सिक्स यानी सिक्स का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा भाई छत्तीस प्लस नौ यानी पैंतालीस। अगर ये पैंतालीस हुआ तो पंद्रह, भाई अब यहाँ पे आपको पता है ना कि एसी का स्क्वायर होगा, और जब एसी निकालोगे तो ये अंडर रूट ऑफ पैंतालीस आएगा, यानी नौ पंजे पैंतालीस यानी थ्री रूट फाइव। और आपसे पूछ क्या रहा है, then the sum of the diagonals, sum of the diagonals पूछ रहा है, तो जो डायगोनल एसी का होगा वही डायगोनल आपका बीडी का भी होगा। तो यहां पर हमें बस दो से गुणा करना है, यानी six root five would be the final answer. कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? ऑप्शन बी वाला करेक्ट है। मजा आ रहा है, समझ में आ रहा है? चलिए इस क्वेश्चन को देखिए। ये क्वेश्चन कह रहा है the area of a rectangle lies between forty centimetre और फोर्टी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। नहीं पता हमें क्या है। If one of the sides is this, चलो तो हम लेके चलते हैं कि एक साइड पांच है तो दूसरी साइड एक्स है, नहीं पता। अगर फोर्टी रखोगे तो एक्स आठ आ रहा है, अगर पैंतालीस रखोगे तो x नौ आ रहा है, हमें अभी भी नहीं पता, ठीक है। डायगोनल क्या होता है? डायगोनल एक बात बताओ, एक रेक्टेंगल का डायगोनल क्या होता है? एल बी, तो ये हो जाएगा आपका under root of L square plus B square. यानी हम अगर मान लें कि लेंथ आठ आई तो आठ का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर, ठीक। और इसका अगर हम देखें तो ये हो जाएगा आपका नौ का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर। तो जरा गौर से देखिए यहाँ पे कितना हो रहा है। यहां पर अगर हम देखें तो ये बन रहा है चौसठ और पच्चीस, चौसठ और पच्चीस कितना होता है? सिक्सटी फोर और ट्वेंटी फाइव, यानी नौ आठ एटी नाइन। और यहां पर अगर आप देखें तो इक्यासी और पच्चीस, यानी ये हो जाएगा <clears throat> just a minute, छह और एक सौ छह, यानी नवासी से रेंज जा रही है एक सौ छह स्क्वायर रूट में। अब कौन सा मैच कर रहा है जरा गौर से देखो। क्लियरली अगर आप यहां पे ध्यान से देखें तो आपको समझ में आ जाएगा, भाई ग्यारह तेरह नहीं मैच करेगा, आठ से दस नहीं, दस से ऊपर जा रहा है, तो यहां पे नौ और ग्यारह ही रेंज मैच कर रही है, ना दस मैच कर रहा है ना ग्यारह। क्यों? क्योंकि आठ अगर आप जाएंगे तो ठीक है, समझ में आया, लेकिन दस नहीं है। क्यों? क्योंकि एक सौ छह जब जा रहा है तो दस से अबव है। तो यहां पर आपका डायगोनल जो होगा वो बिटवीन होगा नौ और इक्यासी। क्यों? क्योंकि नौ का स्क्वायर होता है इक्यासी और ग्यारह का स्क्वायर होता है एक सौ इक्कीस। सॉरी, नौ और ग्यारह की बात हो रही है, ठीक है। इस तरीके से सवाल आपके बनते हैं, इनको ध्यान से करिए, कोई गड़बड़ नहीं होगी। ये सवाल बहुत अच्छा है, यकीन मानिए। इससे पहले मैं आपको एक बता देता हूं ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम के बारे में। इसका मैं प्रूविंग करा के एक अलग सा वीडियो डाल दूंगा, ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम, ठीक है। ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम क्या कह रही है, बहुत ध्यान से सुनिए। ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहती है कि अगर एक सर्कल को टेंजेंट टच करता हुआ जाता है तो <clears throat> suppose करिए उस टेंजेंट पे जो टच हो रहा है और एक सेगमेंट आपने बना लिया, यानी कॉर्ड आपने ड्रॉ की, तो हम ये बोल सकते हैं कि जो टेंजेंट और कॉर्ड के बीच का एंगल है वो उस सेगमेंट में बने हुए दूसरे, यानी लार्ज सेगमेंट पे बने हुए दूसरे एंगल का बराबर होगा। यानी अगर हम बोले ए बी सी डी, जो एंगल डी बी और सी है, it has to be equal to angle B A D. Is that clear? ये ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहती है। इसकी प्रूविंग करा दूंगा, परेशान होने की जरूरत नहीं।
अब मैं इसको यहां पे चेक करता हूं, देखिए थ्योरम आपके समझ में आ गई, क्या कह रहा है, बी ए एक्स, यानी ये एंगल आपका कितना दिया हुआ है, एक सत्तर, सत्तर दिया हुआ है, सॉरी सत्तर। और बी ए क्यू अगर आप देखें तो ये एंगल आपको कितना दिया हुआ है, फोर्टी दिया हुआ है, तो क्लियरली ये एंगल आपका तीस हो गया। ठीक है, अब यहां पे ध्यान से समझिए, अब यहां पर हम दो सेगमेंट लेके चल रहे हैं, जरा देखो मैं क्लियरली बना दूं, ये आपका देखो जरा गौर से, इसको जरा ध्यान से देखना, देखो ये सेंटर से होके जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, पर सेगमेंट तो अलग अलग है ना। सेगमेंट क्या होता है भाई, यहां पे समझिए, अगर आप एक कॉर्ड को यानी सर्कल को दो पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं थ्रू अ कॉर्ड, जीवा के जरिए, तो भाई जो छोटा सेगमेंट होगा वो क्लियरली दिख जाएगा और ये मेजर सेगमेंट है, बस यही चीजें होती है। यानी ए, अभी हम इसको नहीं दिखा रहे हैं, हम मान के चल रहे हैं ये एंगल आपका दिया हुआ है कितना, सत्तर, ये पूरा एंगल आपका सत्तर है, तो इसका मतलब है ये एंगल भी आपका क्या होगा, सेवेंटी होगा। मैंने क्या बोला, इस माइनर सेगमेंट में बना हुआ एंगल टेंजेंट के थ्रू मेजर सेगमेंट में बने हुए एंगल के बराबर होता है। ये क्लियर थ्योरम है। ठीक है, अब आपसे पूछ क्या रहा है, A B Q, A B Q यानी आपको ये एंगल बताना है। ठीक है, जरा और बड़ा कर दें, यहां पे देखिए, बहुत ही अच्छा सवाल है, देखिए समझाना इसमें बस ज्यादा पड़ जाता है। ए बी क्यू ये एंगल पूछ रहा है। अब आपको मैंने क्या बताया, यहां पर ये एंगल आपको पता है ऑलरेडी कितना है, चालीस, ये एंगल तीस है, ठीक है, ये एंगल तीस है और ये एंगल सत्तर है। ऑलराइट, ये बात समझ में आ रही है। अब अगर आप जरा गौर से देखें तो आपको ये एंगल मिल जाएगा, कौन सा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल वाला, कौन सा एंगल भाई, एंगल क्यू मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि ये एंगल सत्तर है, तो ये एंगल कितना निकल के आया, एक सौ दस। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का रूल याद रखिए, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में कहता है कि आमने सामने के एंगल का सम क्या होना चाहिए, यानी ऑपोजिट एंगल्स का सम एक सौ अस्सी के बराबर होना चाहिए, चाहे हम ए और सी की बात करें चाहे बी और डी की बात करें। ठीक है, अब जाहिर सी बात है अगर हम ई बी क्यू ए को लेके जाएं तो भाई जाहिर सी बात है एंगल ई सत्तर है तो एंगल क्यू एक सौ दस होगा, दोनों मिला के एक सौ अस्सी बनना चाहिए। अब आपको यहां पे पता है कि इस छोटे से ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो यहां पे देखते जाइए, आपको यहां पर एंगल बता ही दिया गया है, B A Q, B A Q कितना दिया हुआ है चालीस, तो एक सौ दस और चालीस होता है एक सौ पचास, तो ये कितना निकल कर आया तीस। क्या है भाई ए बी क्यू तीस डिग्री, यानी आपका बी ऑप्शन करेक्ट। इसमें ज्यादा नहीं सोचना था, बस ये समझाने के लिए मैंने आपको इतनी थ्योरम्स का इस्तेमाल किया। आपकी दो थ्योरम इस्तेमाल हुई, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल प्लस आपका alternate segment theorem. Got it? मजा आया? चलो अगला सवाल देखिए, ये सवाल आपका है, ये सवाल आपका इंटरसेक्शन का है। देखिए यहां पे भी थ्योरम है एक तरीके की। देखिए एक बात समझिए, दो कॉर्ड एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, चाहे इंटरनली चाहे एक्सटर्नली, ठीक है। ए आप ये बोल सकते हो, एक मिनट, ओ पे इंटरसेक्ट कर रहा है ना, ए बी सी डी। तो आपका जो फॉर्मूला बनता है इसका, डायरेक्ट मैं फॉर्मूला बता रहा हूं, A O meeting point into O B is equal to C O into O D. Is that clear? अब यहां पे आप ए पी दिया हुआ है, तो अब यहां पे हम इसको लगाएंगे इस तरीके से। ए पी आपका तीन है, ठीक है, पी बी आपका पांच है, ठीक है भाई, ए क्यू आपका दो है और क्यू सी आपका एक्स है। यहां पे समझिए सीधा सा तरीका है इसको सॉल्व करने का। क्या ए पी यानी आप देख सकते हैं B P sorry B A B A into P A, ठीक है, B A into P A is equal to C A into Q A, ठीक है। अब बी ए कितना है आठ, बी पी ए कितना है तीन, सी ए कितना है एक्स प्लस दो, ओके एक्स प्लस दो, और ए क्यू कितना है दो। जो एलिमिनेट हो रहा है उसे एलिमिनेट कर दो, यानी बारह बराबर एक्स प्लस दो, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दस। Option C is the correct one. Formula ध्यान रखिए, कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। एंजॉय कर रहे हैं सेशन, मजा आ रहा है, सारे प्रीवियस ईयर सवाल हैं उठा के मैंने लगवा दिए और पूछे जा रहे हैं। इस सवाल को देखिए क्या कह रहे हैं, in the future given above O, ठीक है भाई, ओ is the centre, ठीक, ए बी बी सी के बराबर है, ए बी बी सी के बराबर है। तो एक ट्रायंगल की प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर दो साइड्स इक्वल हैं तो उनके सामने के एंगल्स भी इक्वल होंगे, यानी हम एंगल एंगल ए और एंगल सी की बात करें तो दोनों चालीस डिग्री हो जाएंगे। तो ये कितना हो जाएगा भाई, देखो यहाँ पे अब कंक्लूजन निकलता आ रहा है सौ। क्यों? क्योंकि एक ट्रायंगल ए बी सी की अगर हम बात करें तो एक सौ अस्सी डिग्री होता है। अब अगर आप ए डी सी बी की बात करें तो ये क्वाड्रिलेटरल है और यहां पर एंगल ए डी सी ही चाहिए, ए डी सी। भाई क्वाड्रिलेटरल भी, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल आपकी कंडीशन क्या बनाता है कि ऑपोजिट एंगल्स का सम एक सौ अस्सी के बराबर, यानी बचा हुआ angle A D C should be equal to eighty degree. It was a piece of cake. एक बार थ्योरम याद करिए, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अपनी सर्कल की थ्योरम सारी दिमाग में रख लीजिए।
देखिए आ गया ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम का बहुत अच्छा सवाल, अब इसको करना आपको पड़ेगा, ठीक है। देखिए हमें दिया हुआ है क्या, अब यहां पर बनाना थोड़ा सा कठिन हो रहा है, चलो बनाने की कोशिश करते हैं। बड़ा सा देखा, जब बड़ा कोशिश होगी तो दिक्कत होगी। जस्ट अ मिनट, कोशिश करने वाले की हार नहीं होती। ओके, तो आप भी कोशिश करते रहिए, कभी दिक्कत नहीं होगी। थोड़ा टेढ़ा चला गया है ना, फिर से कभी देखिए आप घर पे जब प्रैक्टिस करिए तो अपने आप को डेरि मतलब उस क्वेश्चन को डेरिवेट करके करिए और अपने आप को चैलेंज करते हुए करिए, क्योंकि GEOMETRY पे अगर आपको कमांड हासिल करनी है तो एक ही तरीका है कि आप कितना चैलेंज करते हैं अपने आप को। मैन ऑफ स्टील देखिए ना सभी ने, बस उसी का खेल है सारा। मैन ऑफ स्टील में क्या डायलॉग था कि keep challenging yourself and you will get to know your power. ठीक है, ये बात ध्यान में रखिएगा। देखिए ये एंगल बन रहा है, यहां पे इन्होंने मिस कर दिया, दिखाया नहीं। ठीक, चलो <clears throat> तो देखिए अब यहां पर हम एंगल्स की बात करें तो ये एंगल x है, ये एंगल y है, ये एंगल z है। ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, यहाँ पे इन्होंने बनाया नहीं इस तरीके से, वरना इस तरीके से आप एंगल नहीं निकाल पाएंगे। ठीक, तो यहां पर हो गया T, V और U और ये M। ठीक है, यहां पर देखते जाइए, समझ में सब आ जाएगा। अब आपको कुछ चीजें दिख रही हैं क्या, कि O is the centre and U T V is a tangent. वैसे U T V आपका चैनल है बट टेंजेंट भी है, ठीक है, चैनल मतलब T V channel. Okay, to T, V T R आपका कितना दिया हुआ है, V T R यानी ये आपको दिया हुआ है बावन, भाई ये बावन डिग्री है। तो अब यहां पर समझो बहुत ध्यान से कि अगर हम यहां पर सेगमेंट उठाना चाहें तो आपको साफ साफ दिख जाएगा। कैसे, देखिए यहां पर अगर आप सेगमेंट देखें तो आप क्या बोल सकते हो, हम यहां पे इस सेगमेंट की बात करेंगे जिससे मैं ब्लू से कर रहा हूं, ठीक है, क्यों, क्योंकि हमें माइनर सेगमेंट तो ये मिल गया, कौन, आर टी, तो मेजर सेगमेंट कौन हो गया आपका जो बचा हुआ है। तो अब उसमें एक ही एंगल बन रहा है एक्स, एक्स बराबर कितना, बावन। बहुत ध्यान से समझिए, क्यों, क्योंकि ऑल्टरनेट सेगमेंट थ्योरम कहती है कि माइनर सेगमेंट पे बना हुआ एंगल, ठीक है, टेंजेंट के साथ बावन डिग्री अगर है तो मेजर सेगमेंट पे बने हुए एंगल के बराबर होगा। Is that clear? चलो अब हमारे पास इतना डेटा आ गया, यानी हम यहां पर लिखते जा रहे हैं। भाई देखो मेरे पास जगह इस तरीके से है कि यहां पर समझ में आना चाहिए, क्लियर, इसलिए मैं इस तरीके से बना दे रहा हूं। अब यहां पे देखो क्या कह रहा है, Triangle P T R, P T R is an isosceles where T P T R के बराबर, यानी T P T R के बराबर। तो इसका मतलब है एंगल P angle are के बराबर। और आपको ये भी पता है कि एंगल अगर ये आपका भाई बावन है तो क्लियरली इस माइनर सेगमेंट के, भाई दूसरी तरफ से भी तो देख सकते हो, ये भी तो है आपका सेगमेंट। अगर ये आपका अल्फा है तो ये जो मेजर सेगमेंट पे बना है दूसरी साइड एंगल वो भी अल्फा होगा, दोनों साइड से देखा जा सकता है ना। तो भाई जाहिर सी बात है ये एंगल क्या हो गया बावन डिग्री। अगर ये बावन है तो वाई आपका क्या होगा अड़तीस। अब आप कहोगे ये नहीं समझ में आया, बिल्कुल देखो एक सर्कल पे जब टेंजेंट गिरता है और वो भी सेंटर से, तो कितना होता है नब्बे डिग्री। अगर ये पूरा नब्बे है तो क्लियरली ये बचा हुआ अड़तीस होगा। अगर ये अड़तीस है तो अब मैं बात करता हूं किसकी, हमें ये मिल गया डेटा। अब यहां पे देखो दोनों डायग्राम का इस्तेमाल कर रहे हैं, अड़तीस बावन। तो भाई एक बात बताओ पी आर एम टी क्या है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो हम बोल सकते हैं कि आमने सामने के एंगल्स का सम, ऑपोजिट एंगल्स का सम एक सौ अस्सी के बराबर होता है। तो ये आपका कितना हो जाएगा भाई, खुद ही सोचिए। अगर ये एक सौ पचास होता तो एक सौ तीस आप ऐड करते तो ये हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस। तो आपको कुछ नहीं करना है, एक्स वाई जेड मिल गया, यही जोड़ दो, एक सौ अट्ठाईस प्लस अड़तीस प्लस बावन। अब भाई ये नब्बे है तो हो जाएगा दो सौ अट्ठारह। आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। स्लाइटली मिस्टेक और आप लैंड करेंगे दो सौ आठ पे, जो कि गलत होगा। अच्छा क्वेश्चन है आपका, सी जी एल मेंस में भी इस तरीके के सवाल आते हैं, इनफैक्ट पूछे गए हैं। ये सवाल देखिए, ये सवाल आपको थोड़ा सा घुमाएगा, कैसे घुमाएगा देखते जाओ। In the figure A O B छियालीस डिग्री, ये छियालीस डिग्री है, ठीक है भाई। चलो ये आपका दिया है छियालीस, ठीक। A C O B are intersect each other at ninety degree. A C O B भाई इसका मतलब ये नब्बे डिग्री है। अब यहां पर आपको एक थ्योरम याद करनी होगी, सेम सेगमेंट वाली थ्योरम। क्या कहता है, सेम सेगमेंट से सेंटर पे बना हुआ एंगल सर्कमफ्रेंस पे बने हुए एंगल का ट्वाइस होता है। इसका मतलब सर्कमफ्रेंस पे बना हुआ अगर एंगल अल्फा है तो जो सेंटर पे बना हुआ एंगल होगा फॉर the same segment, यानी अगर आप ए और बी सेगमेंट से ही जा रहे हैं, मान लो इसको डिवाइड कर दो ना, ए बी सेगमेंट से आपका बन रहा है, तो भाई वो आपस में जो रिलेशन बनाएंगे हाफ और ट्वाइस का बनाएंगे। जैसे आपको बोलना है, आप ये भी बोल सकते हैं कि सर्कमफ्रेंस पे बना हुआ एंगल सेंटर पे बने हुए एंगल का हाफ होता है, या सेंटर पे बना हुआ एंगल सर्कमफ्रेंस पे बने हुए एंगल का ट्वाइस होता है। तो आपको पूछ क्या रहा है, अब देखो आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर हम देखें तो ये आपका क्या है, ओ ए, भाई देखो बहुत से तरीके प्रूफ करने के, लेकिन आपको ध्यान से करना है।
आपको थ्योरम याद होनी चाहिए मुंह जबानी। अब ये नब्बे डिग्री इंटरसेक्ट कर रहा है, देखो सेगमेंट तो सेम है ना, अगर हम बात करें ए बी, इसी सेगमेंट से सेंटर पे बना छियालीस डिग्री बना गया, तो इसी सेंटर से सर्कमफ्रेंस पे बन रहा है ना, सर्कमफ्रेंस पे बन रहा है तो कितना तेईस हो जाएगा। अब ये तेईस और ये नब्बे डिग्री है तो ये कितना हो गया नब्बे प्लस तेईस एक सौ तेरह, तो बचा हुआ कितना हुआ भाई सरसठ। खत्म भाई, आप जोड़ेंगे एक सौ बीस हो जाएगा, और एक सौ बीस प्लस साठ कितना होता है यानी सरसठ। कौन सा चाहिए था भाई आपको? What is the measure of O B C? O B C लो मिल गया। इतना आसान सवाल है लेकिन आप कंफ्यूज होते हैं, बस यही आप में खराबी है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट सवाल। देखो अच्छा सेशन जा रहा है, सेशन को लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, धुआंधार पढ़ाई करते रहो, सिलेक्शन ना हो तब बताना। इस तरीके का मैं कॉन्सेप्ट भी आपको समझाता हुआ चल रहा हूं। ऑलराइट, चलिए ये सवाल में आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखो दिया हुआ ए ओ डी एक सौ छह, अब आपसे बी सी डी पूछ रहा है, मैं क्या करता हूं इसे उल्टा कर देता हूं। देखिए आपको पढ़ना सीखना पड़ेगा, अगर आप क्वेश्चन पढ़ना नहीं सीख पाए तो कहीं ना कहीं आप दिक्कत में आ जाएंगे। ठीक है, अब देखो ये इस तरीके से बना दिया, ये ओ है, ठीक है, ये ए है, ये बी है, अब यहां पे आ जाएगा डी। ठीक है, देखो समझ में आ रहा है ना। अब यहां पर आपको और चीजें बनानी पड़ेंगी, क्यों? क्योंकि अगर आप यहां पर नहीं बना पाए तो गड़बड़ हो जाएगा। अब देखो ये आपका जाएगा इस तरीके से, ठीक, फिर ये आपका बी के पास आएगा, देखते जाओ, ये आपका बी के पास आए, ओके। देखिए अपनी मर्जी से आप क्वेश्चन करेंगे, एग्जामिनर की मर्जी से नहीं करेंगे। हमने टेस्ट सीरीज भी लॉन्च की थी, बट आप देखिए इसको, खैर <clears throat> अब यहां पे सी है। अब आप खुद सोचो ए ओ बी आपका एक सौ छह है, ठीक है भाई, चलो एक सौ छह डिग्री है, कौन सा A O D, sorry A O D, तो ये कितना हो जाएगा भाई, यहां पे सोचो ये कितना हो जाएगा, चौहत्तर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब आप खुद सोचो ये आपका डी ओ बी भी तो सेंटर पे बना हुआ एंगल है, और आपका डी सी बी जो एंगल होगा वो सरकमफेरेंस पे बना है, तो क्लियरली ये सैंतीस डिग्री होगा क्योंकि रिलेशन हाफ का होता है। बस एक लाइन का सवाल था आपका, D option is the correct one, कुछ नहीं करना क्योंकि आपसे पूछ क्या रहा, बी सी डी पूछ रहा, बी सी डी, अब उसे यही एंगल पूछ रहा, आप तो अपना दिमाग लगाइए ना। कभी कभी आपको एक स्टेप आगे बढ़ना पड़ता है। देखिए GEOMETRY का खेल ऐसा है कि आपको फिगर पहचानना पड़ेगा, नहीं पहचाने तो कहीं गड़बड़। Got it? चलो ये सवाल देखिए, <clears throat> ये सवाल कह रहा है two circles touch each other externally. ठीक है भाई, Touch each other externally at P, भैया ये पॉइंट है P। अब यहाँ पे कह रहा है two second A P B, A P B, तो ये हो गया A P B और C P D are drawn, भाई C P D, C और D to meet the circle at A C B D, A C B D देखो मिल गया। Then which one of the following is correct? A C is perpendicular to B D, नहीं ऐसा हो नहीं सकता, A C perpendicular B D तो फिर यूं होना चाहिए था, ये तो नहीं मैच करेगा भाई ना, पहला मैच कर रहा है। A C intersect B D, A C और B D intersect कर रहे हैं, ना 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 ना, और ध्यान से करिएगा, A C is parallel to B D, ऐसा किसने बोला कि पैरेलल हो सकता है, कोई कंडीशन है नहीं, तो आपका नन ऑफ these correct है। बहुत ध्यान से करिएगा, नन ऑफ these में कंफ्यूज होते हैं कि क्या हम करें ना, एसी पैरेलल है, ऐसा कोई कंडीशन नहीं जनरेट हो रही कि जिससे पता चले कि हमारा एसी पैरेलल है। सिर्फ एक ही पॉसिबल केस बन सकता था अगर एसी पैरेलल बीडी की कंडीशन बनती, बट वो भी कोई ऐसी कंडीशन नहीं है, कुछ भी हमें नहीं दिया है, तो हम ये नहीं कह सकते कि ये पैरेलल होगा। इसलिए none of these is the correct answer. Got it? चलो ये सवाल समझिए। इस सवाल को कराने से पहले मैं आपको एक डेरिवेशन करा देना चाहता हूं। सपोज करो ये x है, ये y है और ये z है। इस तरीके का सवाल में डायरेक्ट रिलेशन बनता है। मैं आपको डायरेक्ट रिलेशन कैसे करना है वो समझा देता हूं। देखो पूछने का तरीका अलग अलग होता है, ठीक है, मैं करा क्या रहा हूं बस ये चीज समझना। देखो हमें जो दिया है हम अभी हम उस पर फोकस नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप समझिए ये एक लाइन में सवाल है और बहुत आसान सवाल है। अच्छा हम अगर देखें तो वर्टिकली ऑपोजिट में एंगल P, भाई देखो ये हम बोल सकते हैं ना, देखो हम ये बोल सकते हैं कि यहीं पे हम कर दे रहे हैं एंगल P vertically opposite है ना, तो वो Y angle होगा दोनों साइड से। अच्छा अब अगर ये सेंटर पे बना हुआ एंगल X है तो ये एंगल आपका सर्कमफ्रेंस पे x by two होगा, ये भी x by two होगा। भाई एक ही सेगमेंट से तो जा रहा है, देखो C भी, C पे भी और D पे भी। यानी अब हम क्या कर सकते हैं, तो हम ये बोल सकते हैं कि ये एंगल आपका कितना होगा, one eighty minus x by two. Okay, तो ये भी आपका क्या होगा, one eighty minus x by two. अब क्या करें भाई, अब कुछ नहीं करना है, हम चारों एंगल्स को जोड़ देंगे और तीन सौ साठ के बराबर कर देंगे। यानी हम बोल सकते हैं कि y plus z plus twice of one eighty minus x by two equals to three sixty. अब खेल देखो, थ्री सिक्सटी थ्री सिक्सटी गया, अब ये y plus z बराबर आपका x है हो जाएगा, क्यों? क्योंकि ये माइनस एक्स के बराबर। तो आप कभी भी इस तरीके से सवाल मिले y plus z, यानी दोनों जो टॉप के एंगल्स होंगे वो आपके x के एंगल यानी सेंटर वाले एंगल से बराबर करेंगे, उन दोनों का सम, ठीक है। तो हमारे पास सवाल इस तरीके का नहीं है, हमारे पास सवाल कुछ डिफरेंट है, तो देख सकते हैं। अब देखो ए ओ बी आपका सौ है, डीएपी आपका डीएपी आपका तीस है, ठीक, डीएपी आपका तीस है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो आपसे पूछ क्या रहा है एपीबी, एपीबी, चलो देखो अब यहाँ पे भाई ये बताओ ये कितना हो जाएगा, मैंने आपको क्या बोला ये पचास हो जाएगा। तो ये डीपीबी, अब ये भाई खुद सोचो ये एक्सटर्नल एंगल हुआ ना, तो ये किसके बराबर हुआ, अस्सी डिग्री के बराबर हुआ। इसमें हमें कुछ नहीं करना था, इतना आसान सवाल था कि पहचानना सीखना था बस। मैंने जो आपको बताया वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वर्जन है, उस कॉम्प्लिकेटेड वर्जन को एक बार समझ लीजिए, कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। Got it? चलो अब यहां पे देखिए इस सवाल को कैसे करेंगे। आपको दिया हुआ है in the given figure A B are end points of diameter, P and C. अब देखो P and C point on the circumference of the circle, ठीक है, A B C thirty five है, मिल गया A B C, okay sorry ये A B C thirty five है, ठीक है भाई, thirty five degree. Then P C A बताओ, पी सी ए, अच्छा एक बार बताओ ये सेंटर है ना पी, अगर पी सेंटर है तो अब आप खुद सोचिए ये रेडियस होगी पीसी और पीए होगी कि नहीं होगी। अब देखो कैसे सॉल्व होता है, तो इसका मतलब है ये भी आपका रेडियस है, पीबी भी, तो ये अगर थर्टी फाइव है तो ये भी क्या होगा, थर्टी फाइव एंगल होगा। भाई पीसीबी में अगर हम देखें तो पीबी और पीसी दोनों इक्वल है, because P दोनों रेडियस है, तो दोनों अगर साइड बराबर तो ट्रायंगल में आमने सामने के एंगल्स भी बराबर। अब आपको पता है एक और थ्योरम, देखिए सेमी सर्कल में बना हुआ एंगल नब्बे डिग्री के बराबर होता है, तो ये पूरा एंगल नब्बे डिग्री होगा, ठीक। अब आपको पता है कि अगर ये पूरा एंगल नब्बे डिग्री है जिसमें से एक पैंतीस है, तो ये एंगल आपका कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा भाई, आप कर सकते हैं इजी पचपन। अगर ये पचपन हुआ तो आपसे पूछ क्या रहा है, पीसी यही तो पूछ रहा है, खत्म, आंसर आ गया पचपन, that's a correct answer. कुछ सॉल्व नहीं करना, बहुत आसान सवाल, ओरल कर सकते हो। इस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं। और ध्यान रखिए डायग्राम पहचानना सीखना है। मैंने कैसे पहचानता हूं मैं आपको बता दे रहा हूं। मैं बेसिक प्रॉपर्टीज पे चला जाता हूं, थ्योरम्स पे चला जाता हूं। क्या कहता है सर्कल की टेंजेंट, पहले ये देखता हूं कि टेंजेंट आ रहा है कि कॉर्ड आ रहा है, क्या आ रहा है। ये सारी चीजें आपको अपने दिमाग में रखनी है।
आपका नया बैच ऑफलाइन एकेडमी में हमारी स्टार्ट होने जा रहा है। हमारी एकेडमी का नाम है आर्मर डिफेंस एकेडमी, ठीक है। तो for new batches, new batches those who wanted to who wanted to join with us, हम आपको हर वो सुविधा प्राप्त कराएंगे जिसमें आपका preparation अच्छे तरीके से हो जाए। अब ये preparation में क्या क्या चीजें रहेंगी आपको मैं सारी चीजें बताऊंगा।
It is our contact number, you can directly contact us on this number. आप यहाँ पर व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यूट्यूब पर डेमो भी देख सकते हैं, सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं हमारे पास। New batches batches are going to start. चलिए मैं दिखाता हूं आपको हमारा कंटेंट किस तरीके का है। So this is our content. आप अगर गौर से देखें तो ये हमारा कंटेंट है जिसे हमने डिफरेंशिएशन की पीडीएफ अपने स्टूडेंट्स के साथ शेयर की है और इसकी हम प्रैक्टिस भी काफ़ी करवाते हैं, ठीक है। So there will be lots of P D Fs available for our aspirant, ठीक है। तो I hope आप सभी को ये चीज़ें समझ में आएंगी। ऐप पर हम टेस्ट भी पोस्ट शेड्यूल करते हैं जिसकी वजह से उनकी preparation बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हो जाती है। तो I hope आप सभी को ये चीज़ें समझ में आई होंगी और you can contact us for the further information. क्या फीस है, क्या सारी चीज़ें हमारे साथ आप डिस्कस कर सकते हैं। So that's it from my side and I hope you will learn from this video. Till then keep watching Decode Exam Defence. Jai Hind.